आज का ये वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर जो एक प्रेग्नेंट लेडी अपनी डेली लाइफ के अंदर कुछ ऐसे ऐसे काम भी करती है जिससे इस तरीके का मन में लगता है या फिर कह सकते हैं वो डाउट कई बार सही भी होता है कि बच्चे को इससे प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। घर के कौन-कौन से काम होते हैं, किस महीने में हमें करना चाहिए और किस महीने में नहीं करना चाहिए। ओवरऑल इस वीडियो के अंदर बात की जाएगी एक प्रेग्नेंट लेडी के झाड़ू और पोछा लगाने के ऊपर। क्या इस बात में सच्चाई है जो भी महिलाएं झाड़ू या पोछा लगाती हैं उनकी नॉर्मल डिलीवरी पक्की हो जाती है? इस बारे में भी बात करेंगे कि क्या अभी के समय में, ये तो पुराने समय में होता था झाड़ू पोछा लगाने से नॉर्मल डिलीवरी होती थी, लेकिन अभी के समय में अपडेट क्या चल रहा है, क्योंकि चैनल पे सब्सक्राइबर बेस अप्रॉक्स आप सबकी बहुत ज़्यादा प्यार से और बहुत ज़्यादा कृपा से कह सकते हैं कि चार लाख से ऊपर हो चुके हैं। इसके लिए very very thank you guys आप सबको। तो इस केस में होता क्या है कि अभी के समय में क्या चल रहा है वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस होने के कारण आसानी से पता चल जाता है। झाड़ू पोछा से रिलेटेड मेरा क्या पर्सनल एक्सपीरियंस रहा उस बारे में मैं बात करूंगी। अगर आपको आपके डॉक्टर ने बोला है कि प्रेगनेंसी हेल्दी है, झाड़ू या पोछा आप लगा सकती हैं, तो आपको कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए और वो कौन सी महिलाएं होती हैं जिनको घर के काम में झाड़ू और पोछा बिल्कुल भी नहीं करना है। तो गाइस चलिए इसके बारे में पूरे डिटेल से जानेंगे इस वीडियो में। जितने भी आपके मन में डाउट हैं वो सारे डाउट को क्लियर किया जाएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि कुछ ऐसे ऐसे पॉइंट्स होते हैं, कुछ ऐसे आपके शरीर में लक्षण दिखाए जाते हैं कि अगर ये सब कुछ हो रहा है तो आपको झाड़ू और पोछा अभी के अभी स्टॉप कर देना चाहिए। तो डिटेल में जानने के लिए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। यहाँ गाइज हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं, आ, कुछ ऐसी महिलाएं होती हैं जिनकी प्रेगनेंसी में कहा जाए तो प्लेसेंटा का लोकेशन बिल्कुल ठीक नहीं होता है। कह सकते हैं कि नॉर्मली प्लेसेंटा एंटीरियर या पोस्टीरियर प्लेसेंटा होता है। अगर इन दोनों में से कोई भी है आपका ग्रेड उसका बिल्कुल ठीक है तब तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप झाड़ू या पोछा लगा सकती हैं। लेकिन मे बी आपको कोई थायराइड की प्रॉब्लम है, आपकी बार बार ऑलरेडी मिसकैरेज हो चुके हैं आपकी हिस्ट्री में, खासकर बात किया जाए या कोई और मेडिकल प्रॉब्लम है जिसकी दवाइयाँ आप ले रही हैं, या प्लेसेंटा से रिलेटेड समस्या है, या लो लाइंग प्लेसेंटा है, इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके साथ है तो आपको झाड़ू पोछा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए।
गाइज, हम यहाँ उन्हीं महिलाओं के लिए बात करेंगे। आप रूटीन चेकअप के लिए हमेशा अपने डॉक्टर के पास जाती हैं। डॉक्टर अगर आपको बोलते हैं कि प्रेगनेंसी आपकी बिल्कुल ठीक है तो झाड़ू और पोछा कब से लगाना है, अगर बात किया जाए तो ये आप लगा सकती हैं चौथे महीने के बाद से, एक से लेके तीन महीने के बीच में। जितनी भी प्रेगनेंसी जिनकी भी चल रही होती है, हल्का सा क्रिटिकल सिचुएशन होता है, ऐसा सिचुएशन होता है, बच्चा अभी पूरी तरीके से बन रहा होता है, उसके बॉडी स्ट्रक्चर बन रहे होते हैं, इस समय में काफ़ी सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम कहा जाए, अगर मन के अंदर से या फिर शरीर से या वॉमिटिंग आना, मॉर्निंग सिकनेस होना, बहुत सारा शरीर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, मोस्टली एक से तीन महीने के बीच में होती है। इस समय में आपको थोड़ी सावधानी ज़रूर बरतनी चाहिए। अब अगर चौथे महीने से अगर आप लगाना चाहती हैं तो लगाइए, कोशिश कीजिए कि घर में आपके कोई हो, कहने का मतलब आपके हस्बैंड या सास ससुर कोई भी घर में हो, तभी आप झाड़ू या पोछा लगाइए। अगर किसी के एब्सेंस में आप लगाती हैं, इस केस में हो सकता है, भगवान न करे आपके साथ ऐसा हो, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ बनती है आपके पैर फिसलने के, आपके गिरने के। सातवें आठवें महीने में पेट बहुत ज़्यादा निकल चुका होता है, इतना ज़्यादा निकल चुका था, होता है कि हमें हमारे पैर तक नज़र नहीं आते हैं। इस सिचुएशन में आप झाड़ू कैसे लगाओगे वो अब आप ही समझो। तो इस केस में कहा जाता है कि कोई घर पे रहे तो अपने काम को आसानी से निपटाइए। मैं मेरी बात बताऊं तो मैंने ट्राई की थी झाड़ू पोछा लगाने की, लेकिन बैठ के जब तक लगाया तब तक तो ठीक है, लेकिन खड़े होने के बाद मुझे ऐसा लगता था जैसे चक्कर सा आ गया। ऐसा सेम सिचुएशन वीकनेस के कारण आपको हो रहा है तो आप झाड़ू पोछा मत लगाइए, नहीं तो सिचुएशन और ज़्यादा बिगड़ सकती है। मिलती हूँ गाइज आप सबसे कल के वीडियो में। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।